यह है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपको ये वाला जंक्शन ब्रेक करना है। इस जंक्शन को ब्रेक करने के बाद आपको किसी भी दो वायर्स को ज्वाइन करना है। फॉर एग्जाम्पल मैं इन दो वायर्स को एंड इन दो वायर्स को आपस में ज्वाइन कर देता हूं। फिर आपको इन दोनों को सीरीज कनेक्शन में कुछ इस तरह से ज्वाइन करना है। ये कॉम्प्लिकेटेड दिखने वाला सर्किट कुछ इस तरह से दिखता है रीअरेंजमेंट के बाद। इस सर्किट में ये दो रेजिस्टर्स पैरेलल में और ये दो रेजिस्टर्स भी पैरेलल कनेक्शन में अरेंज्ड है। इनकी जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगी वो आपस में सीरीज कनेक्शन में अरेंज होगी एंड इस पार्ट की इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस और ये दो रेजिस्टर्स पैरेलल कनेक्शन में अरेंज होंगे। तो ये क्वेश्चन हुआ सॉल्व। ये question P M T point of view से काफी इंपॉर्टेंट है और इसे सॉल्व करने के लिए आपको बस एक छोटी सी ट्रिक यूज करनी होती है और वो ट्रिक है कि इन तीन रेजिस्टर्स में से आपको किसी एक रेजिस्टर को नेग्लेक्ट करना होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे इस रेजिस्टर को नेग्लेक्ट कर देता हूँ एंड इस रेजिस्टर के साथ मैं इस वायर को भी नेग्लेक्ट कर सकता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन कितना सिंपल हो चुका है। ये दो रेजिस्टर्स सीरीज कनेक्शन में अरेंज्ड है और इनकी जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगी वो इस रेजिस्टर के साथ पैरेलल कनेक्शन में होगी। इस पार्ट की इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इस रेजिस्टर के साथ सीरीज कनेक्शन में होगी। आपको इस क्वेश्चन में किन्हीं भी दो पॉइंट्स के बीच में रेजिस्टेंस फाइंड करने को बोला जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहां पे लेता हूं ए और बी पॉइंट्स। अब आप नोट करेंगे कि ये पूरा पार्ट इस रेजिस्टर के साथ पैरेलल कनेक्शन में है। सपोज अगर ए एंड बी पॉइंट्स ये दोनों होते तो हम इस पार्ट को इस रेजिस्टर के साथ सीरीज कनेक्शन में मान के चलते और इस पूरे पार्ट को इस रेजिस्टर के साथ पैरेलल कनेक्शन में मान के चलते। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, अपने रिव्यूज एंड चैनल के लिए सजेशंस कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। ऐसे ही बहुत सारी shortcut tricks and shortcut methods के लिए follow this channel. Thank you so much. तो चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। ये क्वेश्चन मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में होमवर्क में दिया था। आइए इसका सॉल्यूशन भी अब देख लेते हैं। गाइस, ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का तरीका होता है इनके जंक्शन पॉइंट्स की नेमिंग करना। यहाँ पे मैं इस जंक्शन पॉइंट को नाम देता हूं सी पॉइंट। अब आप देखेंगे कि ये पॉइंट एंड ये पॉइंट दोनों सेम है क्योंकि इस वायर में कोई भी रेजिस्टर नहीं लगा हुआ, तो ये पॉइंट हुआ सी पॉइंट। अब हम देखेंगे कि ये पॉइंट और ये पॉइंट भी सेम है क्योंकि इस वायर में भी कोई रेजिस्टर नहीं लगा हुआ, तो ये भी हुआ सी। ये पॉइंट इन तीनों पॉइंट से डिफरेंट है, बट ये पॉइंट इस पॉइंट से सिमिलर है क्योंकि इस वायर में कोई भी रजिस्टर नहीं लगा हुआ। तो मैं इन दोनों पॉइंट्स को नाम दूंगा डी पॉइंट्स। तो गाइस ये कॉम्प्लिकेटेड दिखने वाला सर्किट कुछ इस तरह से दिखता है रीअरेंजमेंट के बाद। यहां आप देख सकते हैं ये resistor A and C points के बीच में है, यहां भी ये ए और सी पॉइंट्स के बीच में है। यहां पे ये वाला रजिस्टर सी और सी पॉइंट्स के बीच में। That means this resistor is short circuited, यानी इसकी वायर के दोनों एंड्स सी पॉइंट पर ही अटैच्ड हैं और ऐसे रजिस्टर शॉर्ट सर्किट हो जाते हैं, यानी खराब हो जाते हैं। Next resistor C and D points के बीच में है। ये वाला रजिस्टर भी सी और डी के बीच में और ये वाला रजिस्टर भी सी और डी के बीच में ही है। That means ये तीन रजिस्टर्स पैरेलल कंडीशन में है। उसके बाद डी और बी के बीच में ये वाला रजिस्टर है जो मैंने यहाँ पे शो किया है। इस क्वेश्चन में रजिस्टर्स की वैल्यू कुछ भी दी हो सकती है, आप बस ये मेथड लगाइए और क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you so much.